सभी महानुभावों को मेरा सादर जय जिनेंद्र। और आज की इस कक्षा में हम पढ़ने वाले हैं आठों अंगों में जो प्रसिद्ध व्यक्ति हुए हैं उनके बारे में। तो ये दोनों श्लोक आपको दिखाई दे रहे हैं, उन्नीसवें नंबर का और बीसवें नंबर का। इसमें उन आठों अंगों में प्रसिद्ध व्यक्तियों के नाम उल्लेखित किए गए हैं, तो उनके बारे में आज हम चर्चा करने वाले हैं। तो चलिए प्रारंभ करते हैं। सबसे पहले हम उच्चारण कर लें, इसके बाद हम अर्थ देखते हैं। चलिए शुरू करते हैं। तावदंजन चौरोंगे, तावदंजन चौरोंगे ततोनंतमतिः स्मृता। ठीक है, तावदंजन चौरोंगे ततोनंतमतिः स्मृता। उद्दायनस्तृतीयेऽपि, उद्दायनस्तृतीयेऽपि तुरीये रेवती मता। ठीक है, पूरा पढ़ते हैं। तावदंजन चौरोंगे ततोनंतमतिः स्मृता। उद्दायनस्तृतीयेऽपि तुरीये रेवती मता। ठीक है, दूसरा, ततो जिनेंद्र भक्तोन्यो, ठीक से देख लें कैसे पढ़ना है। जिनेंद्र भक्तोन्यो, ठीक है, इसको अन्यो नहीं पढ़ देना। कई लोग समझते हैं कि ये आ की जगह पर अब अग्रह बनता है संधि करके, तो हम आ पढ़ने लगे। आ नहीं पढ़ना है इसको, इसको कुछ नहीं पढ़ना है। जिनेंद्र भक्तोन्यो, थोड़ा सा यहाँ पर जो ओ है, ओ को थोड़ा सा खींच के बोल देंगे, थोड़ा सा लंबा, तो ये सही उच्चारण हो जाएगा। भक्तोन्यो वारिषेणस्ततः परः। ठीक, विष्णुश्च वज्रनामा च शेषयोर्लक्ष्यतां गतौ।
ठीक है, शेषयोर लक्ष्यताम गतौ पूरा पढ़ें। ततो जिनेन्द्र भक्तोन्यो वारिसेणस्ततः परः विष्णुश्च वज्रनामा च शेषयोर्लक्ष्यताम गतौ। अब देखें दोनों श्लोकों को। दोनों श्लोकों में आठ व्यक्तियों के नाम हैं जो क्रमशः आठ अंगों में प्रसिद्ध व्यक्तियों के नाम हैं। तो सबसे पहले तावत, तावत अंजन चोर, अंजन चोरह चौरह अंगे, यहाँ पर निकलेगा अंगे, ये अवग्रह बन जाएगा आ, तो हो जाएगा अंगे। तो तावत अंगे मतलब क्रमशः, तावत मतलब यहाँ से लिए क्रम से, ठीक है। तो पहला अंग है निशंकित अंग, तो क्रमशः यदि हम लगाएंगे तो पहला नंबर है निशंकित अंग का। तो निशंकित अंग में अंजन चौरह, अंजन चोर, कौन? अंजन चोर, अंजन चोर निशंकित अंग में। ततो अनंतमति, दूसरे में है अनंतमति, ठीक है। स्मृता मतलब स्मरण किया गया है, अनंतमति को दूसरे अंग में स्मरण किया गया है। उद्दायनस्तृतीयेपि, जो उद्दायन है, उद्दायन राजा, देखिए यहाँ पर उद्दायन लिखा है ना कि उद्यायन, ठीक है। देखो उद्या, इसमें और इसमें फर्क है। ये कई लोग इसको उद्यायन राजा पढ़ते हैं, उद्यायन नहीं है, उद्दायन है, डबल दा है, ठीक। उद्दायन तृतीयेपि, तीसरे अंग में उद्यायन राजा। और तुरीय रेवती मता, और तुरीय मतलब चौथे अंग में, तुरी का मतलब होता है चार, ठीक है। तो चौथे में रेवती रानी मता मतलब मानी गई हैं, रेवती रानी, ठीक है, चौथे में। ततो इसके बाद जिनेंद्र भक्तो अन्यो, जो अन्य जो अंग है मतलब पांचवा अंग, ठीक, हम क्रम से अभी बताते हैं, उसमें जिनेंद्र भक्त सेठ, जिनेंद्र भक्त, फिर छठवें में वारिसेण ततः परा, ततः परा मतलब उसके बाद जो अन्य दूसरा है उसमें वारिसेण मतलब सातवें, सॉरी सॉरी पांचवें में ये, छठवें में ये, तो वारिसेण छठवें में फिर विष्णुच्च वज्रनामाच, विष्णु कुमार मुनि और वज्र कुमार मुनि, ये दो नाम के जो मुनि हैं, शेषयोः, शेष मतलब दो जो शेष बचे हैं उनमें विष्णु कुमार और वज्र कुमार मुनि जो हैं वो लक्ष्यताम गतौ प्रसिद्धि को प्राप्त हुए हैं। ठीक है, तो यहाँ भी लिख देते हैं हम विष्णु कुमार मुनि, ठीक, और वज्र कुमार मुनि। ये देखो, अंजन चोर निशंकित अंग में, अनंतमती निकांक्षित अंग में, उद्दायन राजा निर्विचिकित्सा अंग में, रेवती रानी अमूढ़ दृष्टि अंग में। चार, जिनेन्द्र भक्त सेठ उपगुहन अंग में, वारिसेण स्थितिकरण अंग में, विष्णु कुमार मुनि वात्सल्य अंग में और वज्र कुमार मुनि प्रभावना अंग में। ये क्रमशः आठ व्यक्ति आठ अंग में प्रसिद्ध हुए हैं। अब इनकी कहानी कहाँ है, तो जो पुस्तक हमने आपको दी है उसमें इनकी शॉर्ट में कहानियाँ हैं, उसको आप पढ़ें। पूरी कहानी हम यहाँ पर नहीं बता रहे हैं, कहानी सरल है, आप पढ़ सकते हैं। हम उन्हीं से प्रश्न पूछेंगे उन कहानियों से, तो आप स्वयं उनको पढ़ें। हम आपको संक्षेप में सिर्फ आपको एक दिग्दर्शन मात्र करा देते हैं आठों लोगों के बारे में। तो सबसे पहले अंजन चोर, अंजन चोर की कहानी तो प्रसिद्ध ही है कि जो सोमदत्त सेठ थे, है ना, जो जिनदत्त सेठ के ही आ, ये समझ लें उनके बटू थे, उनके शिष्य समझ लीजिए। तो वो वहाँ पर विद्या सिद्ध करने का प्रयास कर रहे थे और वो तो नहीं कर पाए, लेकिन अंजन चोर जो कि चोरी करके भाग रहे थे और वहाँ पर पहुँचे और उन्होंने उसको विधि बताई, तो उन्हें पूरी तरीके से विश्वास करके णमोकार मंत्र पर और छींके को काटा था। ठीक है, तो जो पेड़ पर जो छींका लगा था उस पर बैठ करके और नीचे तलवारें आदि जो नुकीले अस्त्र शस्त्र हैं वो लगे हुए थे, उसके ऊपर से उन्हें गिरना था। तो बिल्कुल श्रद्धा कर लिया था कि हाँ इस नमोकार मंत्र में इतनी शक्ति है कि इससे हमें जो आकाशगामिनी विद्या जो है वो सिद्ध हो जाएगी। और उन्होंने वो छीका काटा और वो विद्या उनको सिद्ध हो गई। ठीक है, तो अंजन चोर ने क्या किया, निशंकित, शंका नहीं की णमोकार मंत्र पर। और जो सेठ थे वो डर रहे थे कि पता नहीं यदि नहीं काम किया णमोकार मंत्र ने अपना तो हम नीचे उन लगे शस्त्रों पर गिर जाएंगे, मर जाएंगे। तो अंजन चोर ने शंका नहीं की और निशंकित अंग को पालन करते हुए और क्या हुआ, विद्या सिद्ध कर गए। ये इसलिए निशंकित अंग में प्रसिद्ध हैं। अनंतमती जो रानी है इन्हें कांक्षित अंग में प्रसिद्ध हैं। इनको बचपन में ही खेल खेल में आजीवन ब्रह्मचर्य दिलवा दिया था अष्टानिका पर्व के दौरान। बाद में इन्होंने जब ये बड़ी हो गई तब भी इन्होंने विवाह नहीं किया था और एक कोई विद्याधर था वो उनको हरण करके ले गया था और जंगल में छोड़ दिया। फिर तो वहाँ पर उनकी कहानी बहुत ही कठिन है, बहुत ही दुख भरी कहानी है कि उन्हें अलग अलग जगहों पर ले जाया गया और कई राजाओं ने उनसे विवाह का प्रस्ताव रखा, बहुत सी सुख सुविधाएं देने का प्रयास किया, लेकिन अनंतमती ने अपने व्रत को ध्यान रखते हुए किसी भी प्रकार के सुख साधनों की अपेक्षा नहीं की। तो यहीं पर यहाँ पर उनका मुख्य है कि निकांक्षित कोई इच्छा नहीं रखी उन्होंने। देवशास्त्र गुरु के प्रति जो सिद्धांत था उसका उन्होंने पालन किया, जो व्रत उन्होंने पाला था उसका भी दृढ़ता से पालन किया और व्रत के आगे सांसारिक सुखों को तुच्छ समझा। तो ये जो निकांचित अंग है ये इन्होंने पालन किया, इसलिए प्रसिद्ध हुए। उद्दायन राजा निर्विचिकित्सा अंग में प्रसिद्ध हुए। निर्विचिकित्सा हमने कहा घृणा नहीं करना, और ख़ास तौर पर मुनि हारिका और श्रावक श्राविका किसी भी व्यक्ति को देख करके उनकी किसी भी प्रकार की जो शारीरिक जो गंदगी है उसको देखकर घृणा नहीं करना। और उनमें ख़ास तौर पर मुनि, जैसे कि छेड़ाला में भी कहा है, मुनि तन मलिन देख घिनावे, मुनि के मलिन तन को देख करके जो घृणा नहीं करता वो निर्विचिकित्सा अंग का पालन करने वाला होता है। और उदयन राजा इस चीज़ में प्रसिद्ध हुए। ये आप कहानी पढ़ेंगे तो अच्छी तरीके से आपको पता चलेगा कि किस प्रकार एक देव परीक्षा लेने आता है, आहार के समय उल्टी कर देता है, लेकिन फिर भी वो विचलित नहीं होते हैं और निर्विचिकित्सा भाव के साथ उनकी सेवा करते हैं। रेवती रानी अमूढ़ दृष्टि अंग में प्रसिद्ध हुई हैं। इनके सामने भी यही होता है कि कहानी तो और भी तरीके है, लेकिन एक जो मुख्य पॉइंट है वो ये है कि एक जो व्यक्ति होता है अपने आ, अपने कला के कारण से अनेक प्रकार की कलाएँ दिखाता है। ये समझ लीजिए माया दिखाता है और अलग अलग देवी देवताओं का जो अन्य जिन लोग जिनको भगवान मानते हैं अस्त्र शस्त्रधारी, उनका रूप धारण करता है और पूरे गाँव को आश्चर्यचकित करता है, पूरे नगर को। सारे लोग उसके दर्शन करने जाते हैं हाँ ये तो साक्षात में ब्रह्मा, विष्णु इस टाइप के रूप बनाता है। फिर लेकिन रेवती रानी तो जानती है कि कोई होते ही नहीं है तो कैसे कोई कहाँ से आ जाएगा, ज़रूर कोई छलिया होगा, हैं। फिर तीर्थंकर का रूप धारण करके आता है, तब भी वो नहीं जाती हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि चौबीस तीर्थंकर ही हैं वर्तमान में और वो हो चुके हैं, पच्चीसवें कहाँ से आ जाएँगे। तो वो समझ जाती हैं कोई ना कोई छल कपट या छल या माया से ये रूप दिखा रहा है, ये वास्तविक नहीं है। तो वो इसलिए वो अमूढ़ दृष्टि अंग का पालन करने वाली प्रसिद्ध हुई रेवती रानी। जिनेन्द्र भक्त सेठ जो उपगुहन अंग में प्रसिद्ध हुए, उपगुहन का अर्थ होता है ढकना, दोषों को ढकना। तो इनके साथ भी यही घटना होती है कि एक चोर जो है वो छुल्लक का रूप धारण करके इनके घर में पहुंचता है। इनका घर जो सात माले का था, उस सबसे ऊपर इनका एक गृह चैत्यालय था, उसमें पार्श्वनाथ भगवान का जो भगवान की मूर्ति थी, ऊपर छत्र में एक बहुत ही कीमती मणि थी, उसको चुराना था, ठीक है। तो उसने छल से चुरा करके भागने लगा और बाद में जब कोतवालों ने पकड़ा तो फिर सेठ जी ने कोतवाल जो लोग थे वो छुल्लक जी को पकड़ करके जो छल से बना हुआ था, फर्जी जिसे हम कहते हैं, फर्जी रूप धारण करके, और सेठ के पास ले आए। तो से सेठ जी को अब ये चिंता थी कि यदि हम कह देंगे कि हाँ ये चोरी करके ले गए तो फिर छुल्लक पद की जो है ना वो गरिमा है वो फिर तार तार हो जाएगी, वो उसकी हमें फिक्र हो रही है। इस टाइप से सोच करके उन्होंने जिन धर्म की निंदा ना हो, है ना, और जो पद है उसकी निंदा ना हो जगत में, उस निंदा को बचाने के लिए उन्होंने कह दिया कि ये मणि हम नहीं मंगाई थी। इस प्रकार से वो कहानी है, आप पढ़ेंगे बहुत अच्छी लगेगी, पूरी तरीके से पढ़ें। दूसरी है बारिषण। इन्होंने स्थितिकरण अंग का पालन किया। इन ये बारिषण मुनि हैं, इनके साथ में एक पुष्पडाल नाम के मुनि थे और किसी कारण से, वो कारण क्या था वो आप कहानी को पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि इनको अपनी पत्नी का स्मरण हो आता है और उनका मन करने लगता है उनसे मिलने के लिए। तो बारिषण जो मुनि हैं वो किसी तरीके से वो तरीका क्या है वो भी आप कहानी में पढ़िए कि उनके मन को वापस मुनिपन में स्थिर करते हैं, तो इसलिए वो स्थिरीकरण अंग में प्रसिद्ध हो जाते हैं। फिर है वात्सल्य अंग के लिए विष्णु कुमार मुनि। तो विष्णु कुमार मुनि की कहानी तो सबने सुनी है, रक्षाबंधन पर सभी लोग कहानी सुनते हैं कि सात सौ मुनिराजों पर जो उपसर्ग हुआ था, वो उपसर्ग विष्णु कुमार मुनि ने वामन रूप धारण करके और राजा बलि के चंगुल से उनको बचाया था। तो वो वात्सल्य अंग का उदाहरण है, क्योंकि उन्होंने उन मुनिराजों पर, है ना, हमने कहा था ना उस श्लोक में, स्वायुत्थान प्रति सद्भाव, अपने समूह के लोगों के प्रति सद्भावना और मायाचारी से रहित सद्भावना धारण करना, उनसे स्नेह रखना, वो वात्सल्य अंग कहलाता है। तो मुनि के ऊपर उपसर्ग होने वाला था, तो, तो उपसर्ग को बचाने के लिए स्नेह के कारण से वात्सल्य अंग को धारण करते हुए वो वहाँ पर गए थे, उन्होंने उन सबको उपसर्ग होने से बचाया था। तो ये विष्णु कुमार मुनि वात्सल्य अंग में प्रसिद्ध इसलिए हो गए। और फिर अंतिम है वज्र कुमार मुनि, ये प्रभावना अंग में प्रसिद्ध हुए क्योंकि इन्होंने अष्टानिका पर्व में जुलूस निकालना था नगर में जिन धर्म का, और उस जुलूस को निकालने के लिए बाधक बन रहे थे कुछ बौद्ध धर्म के अनुयायी। तो विष्णु वज्र कुमार मुनि ने उस जगह पर जो जहाँ समस्या आ रही थी और जो जैन धर्म का जुलूस नहीं निकलने दिया जा रहा था, वहाँ पर जाकर के उन्होंने और उस जुलूस को निकलने में अपना योगदान दिया और वह अपना जैन धर्म वहाँ पर जो निकालने वाली थी रानी, उन्होंने अपना खुशी खुशी जैन धर्म का जुलूस निकाला और जैन धर्म की प्रभावना की। तो इस प्रकार से ये आठ व्यक्ति हैं, इन्होंने आठ अंगों पर, देखिए ऐसा नहीं है कि ये विष्णु कुमार मुनि या वज्र कुमार मुनि प्रभा ये वात्सल्य अंग में प्रसिद्ध हुए, प्रभावना अंग में प्रसिद्ध हुए, तो ये केवल एक ही अंग का पालन करने वाले थे, बाकी अंग का नहीं। नहीं, ऐसा नहीं है। ये सभी सम्यक दृष्टि जीव आठों अंगों का पालन करने वाले थे, लेकिन एक अंग पर विशेष कथानक, विशेष घटना जो हुई, वो घटना उनके कारण से प्रसिद्ध हुई, इसलिए उनका एक एक अंग में नाम प्रसिद्ध कर दिया।
बाकी वो एक सभी लोग सम्यक दृष्टि थे और उन्होंने सभी अंगों का पालन करते हुए अपने सम्यग्दर्शन गुण को बनाए रखा था। इसलिए ये नहीं सोचना कि अंजन चोर केवल निशंकित अंग का ही पालन करने वाले थे या फिर अनंतमती निकांक्षित अंग को पालन करने वाले थे, ऐसा नहीं है। सभी लोग आठों अंगों का पालन करने वाले थे, लेकिन घटना जो है वो किसी एक अंग के लिए प्रसिद्ध हुई है। तो इस प्रकार से हमने संक्षेप में आठों अंगों में प्रसिद्ध आठ व्यक्तियों को समझा। आप लोग कहानी को विस्तार से पढ़ें, अच्छे से पढ़ें, आपको ज़्यादा अच्छा समझ में आएगा। तो चलिए आज के क्लास को यहीं पर समाप्त करते हैं। जय जिनेंद्र।